Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 30 अगस्त और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो की PDF फाइल के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपनी Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पे भी क्लिक करके डायरेक्ट आप फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी टाइम पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। यदि आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी फायदा होता हो तो हौसला और उत्साह बढ़ाने के लिए एक लाइक जरूर कर दिया करना दोस्तों। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि उनकी मदद हो सके उस चैनल को सपोर्ट कीजिए दोस्तों। चलिए पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव नियुक्त किया गया है। इसका राइट आंसर है सत्य एस त्रिपाठी को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों, अनुभवी भारतीय विकास अर्थशास्त्री जो हैं सत्य एस त्रिपाठी को यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरस द्वारा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी UNEP United Nation Environment Programme के न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव प्रमुख नियुक्त किया गया है। और वह किसका स्थान लेंगे? तो वह स्थान लेंगे इलियट हैरिस का। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है किसका स्थान लेंगे, तो इलियट हैरिस का स्थान लेंगे। ठीक है, ये फैक्ट आप याद रखिएगा। आपको बता दें कि जो त्रिपाठी जी हैं ये उन्नीस सौ अंठानवे से संयुक्त राष्ट्र के लिए यूरोप, एशिया और अफ्रीका में टिकाऊ विकास, मानवाधिकार, लोकतांत्रिक शासन और कानूनी मामलों में सामरिक कार्य पर कार्य किया है इन्होंने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है एस एस त्रिपाठी। यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट संस्था है ये, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको बता दें कि इसकी स्थापना हुई थी 5 जून 1972 को। कब हुई थी? 5 जून 1972 को इसकी स्थापना हुई थी। और आपको बता दें कि प्रतिवर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। और इसका जो हेडक्वार्टर है बहुत इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर पूछा जाता है कि यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पे है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका मुख्यालय है नैरोबी केन्या में। कहाँ पे हेडक्वार्टर यूएनईपी का? नैरोबी केन्या में। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। और वर्तमान में जो इसकी वो है दोस्तों यूएनईपी की डायरेक्टर हैं वो है एरिक सोलेम। कौन है डायरेक्टर? एरिक सोलेम जो है तो वर्तमान में डायरेक्टर है, ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। वहीं बात करें आशीष कुमार भूटानी की दोस्तों, तो आशीष कुमार भूटानी को हाल ही में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करेन्ट अफेयर्स का। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? आशीष कुमार भूटानी को। बात करें आनंदीबेन पटेल की, तो अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? आनंदीबेन पटेल के, क्योंकि हाल ही में अभी जो छत्तीसगढ़ के गवर्नर थे बलराम दास जी टंडन का भी हाल ही में पद पर रहते हुए निधन हो गया था। और आपको बता दें कि आनंदीबेन पटेल वर्तमान में छत्तीसगढ़ गवर्नर के साथ साथ मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं और छत्तीसगढ़ का अतिरिक्त प्रभार इन्होंने संभाला है। बात करें रेखा रेखा शर्मा की दोस्तों, तो अभी हाल ही में रेखा शर्मा जी को राष्ट्रीय महिला आयोग का नया अध्यक्ष जो नियुक्त किया गया है, रेखा शर्मा जी को बनाया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चारों के चारों जो मैं आपको बताया हूँ नियुक्तियाँ, नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप बिल्कुल इसको नोट कर लीजिएगा और बिल्कुल याद कर लीजिएगा। हाल ही में रेखा शर्मा को राष्ट्रीय महिला आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको बिल्कुल याद रखने हैं। तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है सत्य एस त्रिपाठी को। किसके स्थान लिया इन्होंने? इलियट हैरिस का स्थान लिया है। और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी का फुल फॉर्म एक बार फिर से बता देता हूँ, United Nations Environment Programme exam में पूछा जाता है फुल फॉर्म, तो आपको याद रखना इसकी स्थापना हुई थी 5 जून 1972 को, ठीक है। चलिए, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों आज टारगेट रखते हैं तेरह हज़ार लाइक्स का, आई होप आप लोग पूरा करेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगे आपको तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें हौसला बढ़ाने के लिए। दोस्तों यदि आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप लाइक करके सपोर्ट जरूर कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लें, वहाँ पे बहुत सारे आपको नोट्स मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। और उसके अलावा साइंस के नोट्स और बहुत सारे नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। Online Study Point के नाम से, ऑफिशियल के नाम से आईडी है और लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई खेल दो हज़ार अठारह में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो एशियाई खेल दो हज़ार अठारह में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में गोल्ड मेडल किसने जीता? इसका राइट आंसर है मंजीत सिंह, ठीक है, मंजीत सिंह। दोस्तों यहाँ पे माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई, जो राइट आंसर था उसका यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है। इसका राइट आंसर है मंजीत सिंह। देखिए दोस्तों, भारत के 28 वर्षीय धावक जो है मंजीत सिंह ने एशियाई खेल 2018 में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है और इसी के साथ जो है तो देश को, अपने भारत को नौवां गोल्ड मेडल इसमें प्राप्त हुआ है एशिया खेल में, ठीक है। इसके अलावा एक अन्य भारतीय धावक जो थे जिनसन जॉनसन, जो एशिया में पहले स्थान पर है, उन्होंने इस इवेंट में रजत पदक जीता है, ठीक है, इन्होंने रजत पदक जीता है। आपको बता दें कि एशियाई खेल दो हज़ार अठारह जो है वो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेम्बैक शहरों में हो रहे हैं। इसका शुभंकर है एशियाई खेल दो हज़ार अठारह का भिन्न भिन्न काका और अतुंग। क्या है शुभंकर? भिन्न भिन्न काका और अतुंग, ठीक है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे बात करें दोस्तों पहलवान बजरंग पूनिया की। दोस्तों पहलवान बजरंग पूनिया एशियन गेम दो हज़ार अठारह में भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता था। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत के लिए एशियन गेम दो हज़ार अठारह में पहला गोल्ड मेडल किसने दिलाया था? तो ये थे पहलवान बजरंग पूनिया। आपको बता दें कि इन्होंने पुरुषों की फ्री स्टाइल 65 किलोग्राम वर्ग में फाइनल में बजरंग पूनिया ने जापान के ताइची ताकातानी को हराकर भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करें दोस्तों यहाँ पे विनेश फोगट की दोस्तों, तो विनेश फोगट ने जो तो इंडोनेशिया जो में एशिया खेल हो रहे हैं उसमें वह एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई है, ठीक है। एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई। आपको बता दें कि इन्होंने जो तो महिला कुश्ती के 50 किलोग्राम वर्ग के फ्री स्टाइल में जापान की यूकी आयरी को हराया। कि किसको हराया इन्होंने? जापान की यूकी आयरी को। यहाँ पे ये भी याद रखिएगा, इन्होंने 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में जो है तो इन्होंने जीता है, ठीक है। तो विनेश फोगट से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बात करें यहाँ पे राही सरनोबत की दोस्तों, तो राही सरनोबत जो है दोस्तों शूटर हैं ये, और इन्होंने 25 मीटर स्पर्धा में जो है तो 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में एशियाई खेलों के इतिहास में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं। तो ये जितने भी आपको क्वेश्चन बताए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये आप बिल्कुल याद रखिएगा। वहीं दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर नीरज चोपड़ा की, तो इन्होंने हाल ही में नीरज चोपड़ा ने जो है तो इन्होंने जो है दोस्तों एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं, ठीक है। एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं। और आपको बता दें कि 20 वर्षीय जूनियर जो है तो इन्होंने विश्व रिकॉर्ड धारक एशियाई गोल्ड जीतने के लिए 88.06 मीटर तक का जो है तो इन्होंने भाला फेंका है, ठीक है। तो एशियाई खेल दो अठारह में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में स्वर्ण पदक किसने जीता है? जिसका राइट आंसर है मंजीत सिंह। किसने? मंजीत सिंह ने जीता है, ठीक है। और एशियन गेम्स इससे पहले जो हुए थे दोस्तों वो हुए थे इंचियोन दक्षिण कोरिया में 2014 का, और अगला होगा 2022 का चीन के हांगझू में। नेक्स्ट एशियन गेम्स कहाँ पे प्रस्तावित हैं? चीन के हांगझू शहर में। यह फैक्ट याद रखिएगा। और बात करें इंडोनेशिया की तो राजधानी जकार्ता, यहाँ के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट है वो है जोको विडोडो, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत और विश्व बैंक ने कितने मिलियन डॉलर के ऋण के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और विश्व बैंक ने दोस्तों 300 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए, यानी ऑप्शन बी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें केंद्र सरकार और विश्व बैंक ने भारत ऊर्जा दक्षता स्केल अप कार्यक्रम के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और उन्होंने आपको बता दें 220 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए और क्षमता केवल स्केल अप कार्यक्रम के लिए 80 मिलियन गारंटी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड द्वारा लागू कार्यक्रम आवासीय और सार्वजनिक क्षेत्रों में ऊर्जा बचत उपायों की तैनाती को बढ़ाने में मदद करेगा। यहाँ पे बात दोस्तों बात करें सतीश कुमार खरे की, तो वित्त मंत्रालय में वर्तमान में संयुक्त सचिव हैं, ठीक है। तो ये भी फैक्ट याद रखिए कि वित्त मंत्रालय में संयुक्त सचिव कौन है? संजीव समीर कुमार खरे। और यहाँ पे दोस्तों बात करें विश्व बैंक की, तो विश्व बैंक की स्थापना हुई थी 1945 में, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन अमेरिका में, ठीक है। और विश्व बैंक में जो आपको बता दें कि ये संयुक्त राष्ट्र के पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए ऋण देकर पूंजी की व्यवस्था करता है। ये वर्तमान जो इसके प्रेसिडेंट हैं विश्व बैंक के वो हैं जिम योंग किम, ठीक है। जिम योंग किम वर्तमान प्रेसिडेंट है, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। तो भारत और विश्व बैंक ने कितने मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी 300 मिलियन डॉलर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सार्क का पहला कृषि सरकारी व्यापार फोरम कहाँ शुरू हुआ है?
दोस्तों, सार्क का पहला कृषि सहकारी व्यापार फोरम शुरू हुआ है नेपाल की राजधानी काठमांडू में। कहाँ पे? काठमांडू में, यानी ऑप्शन है राइट है। देखो दोस्तों, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क का पहला कृषि सहकारी व्यापार फोरम काठमांडू नेपाल में शुरू हुआ है। और आपको बता दें कि तीन दिवसीय फोरम का विषय क्या है? Organising and strengthening family farmers, ठीक है, इसका विषय है ये। आपको बता दें कि यह संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन और एशियाई किसान संघ द्वारा कृषि विकास के अंतर्राष्ट्रीय निधि के समर्थन के साथ साथ सह संगठित किया जा रहा है। बात करें दोस्तों यहाँ पे सार्क की, सार्क की स्थापना हुई थी दोस्तों 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को। कब हुई थी सार्क की स्थापना? 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को। सार्क का फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation, South Asian Association for Regional Cooperation. इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू में ही, सार्क का हेडक्वार्टर है काठमांडू में। सार्क के जो वर्तमान में दोस्तों वो हैं महासचिव हैं, वो है अमजद हुसैन बी सियाल, ठीक है। सार्क के वर्तमान में महासचिव कौन है? अमजद हुसैन बी सियाल। तो सार्क का पहला कृषि सहकारी व्यापार फोरम कहाँ पे शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ है काठमांडू में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि हर वर्ष 29 अगस्त को प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी ध्यानचंद जी के जन्म दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दें कि भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने सभी खेल प्रिय लोगों को बधाई दी और कहा कि यह वर्ष खेल जगत के लिए बहुत अच्छा रहा। आपको बता दें कि जो प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी का जन्म हुआ था इनका मेजर, मेजर ध्यानचंद जी का 29 अगस्त 1905 के यूपी के इलाहाबाद में हुआ था। कहाँ पे? यूपी के इलाहाबाद में 29 अगस्त 1905 को हुआ था। तो प्रतिवर्ष 29 अगस्त को ही उनके जन्म दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दें कि उन्हें व्यापक रूप से सबसे बड़ा फील्ड हॉकी खिलाड़ी माना जाता है और उन्होंने 16 साल की आयु में सेना में शामिल होने के बाद हॉकी खेलना शुरू कर दिया था और उन्हें अपने शानदार गेंद नियंत्रण के लिए प्रसिद्ध तौर पर द विजार्ड के रूप में जाना जाता था। ठीक, उन्होंने अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर के दौरान 1000 से अधिक गोल किए थे। ठीक है, तो प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 29 अगस्त को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों वहीं बात करें 6 अप्रैल की, तो प्रतिवर्ष 6 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 6 अप्रैल को, जबकि राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त। कंफ्यूज मत होइएगा। वहीं दोस्तों बात करें 28 फरवरी की, तो प्रतिवर्ष 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। इसी दिन जो तो रमन प्रभाव की खोज हुई थी, तो प्रतिवर्ष 28 फरवरी का मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। बात करें यहाँ पे 24 जनवरी की, तो प्रतिवर्ष 24 जनवरी को दोस्तों राष्ट्रीय बालिका दिवस, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को। तो दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक से दो क्वेश्चन, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा ओपन इनोवेशन मॉडल का तीसरा संस्करण किसने लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, प्रकाश जावड़ेकर ने। ठीक है, प्रकाश जावड़ेकर। देखिए तो जो भारत के मानव संसाधन विकास मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर ने नई दिल्ली में विश्व के सबसे बड़े ओपन इनोवेशन मॉडल का तीसरा संस्करण स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2019 लॉन्च किया है। और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं दोस्तों स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन के, वो हैं डॉक्टर अनिल सहस्त्रबुद्ध। कौन है? स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल सहस्त्रबुद्ध हैं। ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा ओपन इनोवेशन मॉडल का तीसरा संस्करण किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है जो भारत के केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर जी ने। चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, अटल जी ने कहा पुस्तक के राइटर कौन है, लेखक कौन है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए बृजेंद्र रही। लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था और डीप में काफ़ी सारी जानकारी लिखी थी, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है। आज का क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर कौन बन गए? तो अभी हाल अभी आपको बताया था, यदि आपने पूरा वीडियो ध्यान से सुना होगा तो आपको आंसर पता होगा। यदि आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर देखिएगा। साथ ही साथ करेन्ट अफेयर्स की एक वीडियो यहाँ पे प्ले होगी, आप उसे भी देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल प्लेलिस्ट में जाकर आप बहुत सारी करेन्ट अफेयर्स वीडियोस देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सभी एग्जाम के लिए। ठीक है, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, साथ ही साथ लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ, और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।